Good morning dear student हम पढ़ रहे हैं स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स और लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी एनाटॉमी ऑफ frog इसके अंदर हमने उसके डाइजेस्टिव सिस्टम रेस्पिरेटरी सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम या वैस्कुलर सिस्टम भी हम इसे बोलते हैं, इसका हम स्टडी कर चुके हैं। तो आज हम बात करेंगे इसके एक्सक्रेटरी सिस्टम की the elimination of nitrogen nitrogenous wastage is carried out by a well developed excretory system. जो उसका नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, उसको कैरी करने वाला जो सिस्टम है, उसको एक्सक्रेटरी सिस्टम बोलते हैं। The excretory system consist of a pair of kidney, uterus, cloaca and urinary bladder. चार पार्ट हैं इसके एक्सक्रेटरी सिस्टम के। सबसे पहला पार्ट उसका किडनी है, फिर यू यूरेट्रस, क्लोएका और urinary bladder. They are compact, काफ़ी ज़्यादा क्या है वो स्मॉल, क्योंकि एक frog जो है वो काफ़ी छोटा सा उसका बॉडी स्ट्रक्चर है, तो वो क्या होते हैं काफ़ी छोटे छोटे उसमें किडनीज पाए जाते हैं, छोटे छोटे यूरेट्रस पाए जाते हैं, ऐसे ही अदर पार्ट भी पाए जाते हैं। डार्क रेड कलर का ये एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है and bean like structure situated a little posteriorly in the body cavity on both side of ventral column. Vertebral column की दोनों साइड में उसके क्या पाए जाते हैं, किडनीज पाए जाते हैं, जिनका शेप या स्ट्रक्चर कैसा होता है, बीन का जैसा होता है, और उनका कलर कैसा होता है, रेड होता है। ठीक है, और ये बॉडी कैविटी के पोस्ट वाले साइड में यानी कि बैक साइड में पाए जाते हैं। इस kidney is composed of several structural and functional unit called uriniferous tubules और नेफ्रॉन्स। तो इस किडनी का जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है वो क्या होता है, वो नेफ्रॉन्स होता है, या फिर उसे क्या बोला जाता है, यूरिनीफेरस ट्यूब्यूल्स भी उसे बोला जाता है। ठीक है, two ureters emerge from the kidney in the male frog. The ureters act as urinogenital duct which open into the cloaca. तो ये क्या है, जो यूरेट्रस हैं, यूरेटर्स ये क्या है? ये एक पाइप है जो कनेक्ट करते हैं किडनी को क्लोएका के साथ में। और अगर हम मेल की बात करें तो मेल में इसके नंबर कितने होते हैं? मेल में टू होते हैं, ठीक है। In female the ureter ureters and oviduct open separately in the cloaca. Male में क्योंकि जो ओवरीज होती हैं वो प्रेजेंट नहीं होती हैं, लेकिन अगर हम बात करें फीमेल्स की तो क्लोएका में उसका ओविडक्ट भी ओपन होता है जो उसके ओवरी से कनेक्ट रहते हैं, लेकिन हाँ, और इसके साथ ही जो यूरेट्रस है वो भी यहाँ पर क्लोएका में सेपरेटली क्या होता है, ओपन होते हैं। The thin wall urinary bladder is present ventral to the rectum which also open in cloaca. इसके अलावा जो उसका यूरिनरी ब्लैडर है वो प्रेजेंट रहता है उसके वेंट्रल रेक्टम के वेंट्रल साइड में, और ये भी कहाँ पर ओपन होता है, क्लोएका के अंदर। The frog excrete urea, क्योंकि जो frog होता है वो यूरिया को एक्सक्रिएट करते हैं, and thus is is a ureotelic, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, यूरियोटेलिक एनिमल। यूरियोटेलिक एनिमल उन एनिमल्स को बोला जाता है जो अब जो वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में यूरिया को एक्सक्रिएट करते हैं। Excretory waste are carried by blood into the kidney where is it is separated and excreted. इसके एक्सक्रिएटरी वेस्ट जो होता है उसको सेपरेट करने का काम कहाँ होता है, किडनी के अंदर। सारा जो एक्सक्रिएटरी वेस्ट होता है वो उसके ब्लड में प्रेजेंट रहता है और ब्लड से वो किडनी में क्या होता है, सेपरेट होता है और उसको बाहर निकाल दिया जाता है। The system for control and coordination is highly evolved in frog. अब हम इसके नर्वस सिस्टम की बात करेंगे तो इसका नर्वस सिस्टम क्या होता है, उसको कंट्रोल करने का काम क्या होता है, सॉरी नर्वस सिस्टम जो होता है इसके अंदर प्रेजेंट रहता है वो काफ़ी क्या होता है, कंट्रोल और कोऑर्डिनेट होता है और हाईली इवॉल्व होता है। इस included both neural system and endocrine glands. इसके अंदर उसमें के दोनों चीज़ें पाई जाती हैं, न्यूरल सिस्टम भी पाया जाता है और एंडोक्राइन ग्लैंड्स भी पाई जाती हैं। The chemical coordination of various organs of the body is achieved by hormones which are secreted by the endocrine glands.
बॉडी के डिफरेंट ऐसे पार्ट ऑर्गन्स प्रेजेंट रहते हैं जहाँ पर केमिकल कोऑर्डिनेशन के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। और इन ऑर्गन्स में जो हार्मोन्स सिक्रीट होते हैं या यहाँ तक पहुँच पाते हैं वो एंडोक्राइन ग्लैंड से ही सिक्रीट होते हैं। The prominent endocrine gland found in in frog are pituitary, thyroid, parathyroid, thymus, pineal body, pancreatic islet, adrenals and gonads. इतने टाइप के इसके अंदर क्या पाए जाते हैं, ग्लैंड्स पाए जाते हैं। Number of one two three four five six seven and eight, total eight number of glands frog की बॉडी के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। The nervous system is organized into the central nervous system. Nervous system की अगर हम बात करें तो इसमें सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी पाया जाता है, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, a peripheral nervous system, central cranial and spinal nervous and a an autonomic nervous system. Sympathetic and parasympathetic दो टाइप के पार्ट्स ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं। There are ten pairs of cranial nervous nerves arising from the brain. ठीक है, total ten pairs of cranial nerve nerve जो होती हैं वो अराइज करती हैं ब्रेन से। Brain is enclosed in a bony structure called brain box, जिसको क्रेनियम भी बोला जाता है। इसके अंदर क्रेनियम के अंदर क्या होता है, उसका ब्रेन इनक्लोज्ड रहता है, बंद रहता है, या उसको ब्रेन बॉक्स भी बोलते हैं। The brain is divided into forebrain, midbrain and hindbrain. उसका जो ब्रेन है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड रहता है। सबसे आगे का पार्ट फोर ब्रेन कहलाता है, बीच का पार्ट मिड ब्रेन और लास्ट का पार्ट हिंड ब्रेन कहलाता है। Forebrain includes olfactory lobes, paired cerebral hemispheres and unpaired diencephalon. तो उसके फ्रोन में, फोर ब्रेन में ये पार्ट्स पाए जाते हैं, olfactory lobes, paired cerebral hemispheres and unpaired diencephalon. ठीक है, और midbrain is characterized by a pair of optic lobe. Hindbrain consist of carib cerebellar and medulla oblongata. The medulla ob, uh, oblongata passes out through the uh, foramen, foramen magni, magnum and continues to spinal cord which is enclosed in the vertebral column. तो इसका जो मेडुला ऑब्लिगेटा होता है वो पूरा फैला रहता है उसके स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, ठीक है, और ये वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा इनक्लोजेस रहता है। Frog has different type of sense organ. इसके अलावा उसमें सेंस ऑर्गन भी पाए जाते हैं, namely organs of touch, sensory papillae, उसके टच ऑर्गन्स हैं। टेस्ट के लिए उसमें टेस्ट, टेस्ट बड्स पाए जाते हैं। स्मेल के लिए नेज़ल एपिथेलियम होती है। विज़न के लिए उसमें आइस होती हैं। हेयर, हेयर, हेयरिंग के लिए उसमें टिम्पेनम या एक्सटर्नल एक एयर, इंटरनल एयर्स में पाया जाता है, ठीक है। frog का जो एयर्स होते हैं वो क्या होते हैं, इंटरनल होते हैं। केवल एक स्मॉल पॉइंट के रूप में आम, हमने इससे पहले पढ़ा था उसकी मॉर्फोलॉजी में, तो उसकी आइज़ के जस्ट बैक साइड में टिम्पेनम वाला पार्ट पाया जाता है। Out of, out of these eyes and internal ears are well organised structure. इनके अलावा उनकी आइज़ और इंटरनल एयर्स क्या होते हैं, काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर हैं, काफ़ी ज़्यादा वेल डेवलप्ड और organise. The rest are cellular aggregations around nerve ending. Eyes in frog are a pair of spherical structures situated in the orbit in skull. उसके जो उसका हेड वाला पोर्शन जो है, हेड के आ, जो स्केलेटन है उसको हम स्कल बोलते हैं, उसमें क्या होते हैं, एक ऑर्बिट में पाए जाते हैं। These are simple eyes, possesses only one unit. External ear is absent in frog and only tympanum can be seen externally. The ear is an organ of hearing and as well as balancing. Equilibrium के लिए भी उसके जो एयर हैं वो क्या होते हैं, काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर हम बात करें तो frogs have well organised male and female reproductive system. Male reproductive organs consist of a pair of yellowish ovoid, ovoid, ovoid testes. Figure 7.21 में आपको ये दिखाया गया है। 7.21 यहाँ पर आपको ये दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर one pair of testes present है।
इसके अलावा उसमें कौन से पार्ट होते हैं? Which are found adhere to the upper part of kidney kidneys by a double fold of peritoneum called mesorchium. वो एक किडनी के जस्ट अपर वाले पार्ट में आ, किससे बाइंड बाइंड रहते हैं? पेरिटोनियम से बाइंड रहते हैं। डबल फोल्ड ये होता है पेरिटोनियम का और इसको क्या बोला जाता है? मीजोरिचियम इसको बोला जाता है। इसके, इससे जो सेकंड पार्ट है वो है vasa efferentia are twelve ten to twelve in number that arise from testis. Vasa efferentia ये एराइज होते हैं टेस्टिस से और इनके नंबर कितने होते हैं? टेन टू ट्वेल्व होते हैं। देख लेते हैं डायग्राम में। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर वासा इफ्रेंटिया कौन सा पोर्शन है? ये वाला पोर्शन है। और इनके नंबर कितने होते हैं? टेन टू ट्वेल्व होते हैं। They enter the kidney on the on their side and open in Bidder's canal. Finally, the communicate uh, communicates with the urinogenital duct that comes out of the kidney and open into the cloaca. तो लास्ट में ये जो ओपन होने वाला पार्ट है इनका वासा इफ्रेंटिया का, ये क्लोएका में ओपन होते हैं। The cloaca is a small median chamber that is used to pass faecal matter, urine and sperms to the exterior. तो एक्सटीरियर तक पहुँचाने का काम होता है इन वासा इफ्रेंटिया का। जो भी प्रोडक्ट है, चाहे वो फे फेशियल मैटर है या फिर उसका यूरिन है या कॉपुलेशन के दौरान जो स्पर्म होंगे उनको पहुँचाने का काम कैसे होता है, आपको आपने अभी पढ़ा, जो वासा इफ्रेंटिया हैं वो हेल्प करती हैं। The female reproductive organs includes a pair of ovaries. एक पेयर ऑफ ओवरीज यहाँ पर प्रेजेंट रहती हैं। ओवरी आपको दिख रही होंगी, ये बीच में यहाँ पर वन पेयर ऑफ ओवरीज आपको दिखाई देती हैं, ठीक है। इसके अलावा the ovaries are situated near kidney and there is no functional connection with kidney. और यहाँ पर किडनी के साथ कोई भी इसका फंक्शनल कनेक्शन नहीं दिखाई देता। इससे पहले हमने मेल पार्ट में देखा था कि मेल के साथ वो बाइंड रहती है और वहाँ से उसके स्पर्म जो होते हैं किडनी के रास्ते कहाँ तक पहुँचते हैं, क्लोएका तक पहुँच पाते हैं।
A pair of oviduct arising, oviduct यहाँ से एराइज करते हैं। From the ovaries open into the cloaca separately. अभी हमने पढ़ा था कि जब हम पढ़ रहे थे कौन सा पार्ट, उसका एक्सक्रीटरी सिस्टम, तो हमने पढ़ा था कि जो ओविडक्ट होते हैं वो ओवरीज में, सॉरी क्लोएका में सेपरेटली ओपन होते हैं। अब mature female can lay to two thousand five hundred to three thousand ova at a time. लगभग इतने नंबर ऑफ ओवा को एक फीमेल क्या करती है, एक टाइम में प्रोड्यूस करती है। फर्टिलाइजेशन is external. इसका फ्रॉक्स में जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल होता है and takes place in water. और ये कहाँ होता है, वाटर के, वाटर सरफेस में। वाटर में क्या करती है, जो frog, फीमेल frog होती है वो अपने ओवा को ले करती है और मेल अपने स्पर्म को वाटर बॉडी में क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। तब जा कर के उनका क्या होता है, फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है। Development involve a larval stage called called a tadpole. तो frog में टैडपोल एक लार्वल स्टेज है जो हमें दिखाई देती है। हमने देखा होगा आ, हमारे घर के आसपास अगर कोई छोटा सा पॉन्ड या फिर कोई नौला वगैरह अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पर कुछ मछली के टाइप के स्ट्रक्चर के टैडपोल आपको दिखाई देंगे। तो वो टैडपोल क्या होते हैं, वो इसकी लार्वल स्टेज होती है। ओवा जब फर्टिलाइज होता है तो सबसे पहले वो टैडपोल ही बनाता है, उसके बाद उसमें मेटामॉर्फोसिस की प्रोसेस होती है और फिर वो अडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। Frog are beneficial for mankind because they eat insect and protect the crop. ये काफ़ी ज़्यादा मैनकाइंड के लिए बेनिफिशियल हैं क्योंकि कोई हार्म ये नहीं करते हैं। इसके बदले ये इंसेक्ट और क्रॉप को भी प्रोटेक्ट करते हैं, जैसे मॉस्किटोज़ वगैरह कोई खाते हैं। Frogs maintain ecological balance because they serve as an important link of food chain and food web in the ecosystem. Ecology वाले पोर्शन में आप पढ़ोगे कि इकोसिस्टम के अंदर जो फूड चेन होती है और फूड वेब होती है उसमें एक इम्पोर्टेंट इसका पोजीशन है, क्योंकि बहुत सारी फूड चेन frog पे भी डिपेंडेंट रहती हैं। In some countries the muscular leg of frog are used as food by man. कुछ कंट्रीज़ में जो इनके मस्कुलर लेग हैं उनको फूड के रूप में भी यूज़ किया जाता है। तो ये चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले चैप्टर को स्टडी करेंगे। Thank you.